असलाम वालेकुम फ्रेंड्स वेलकम बेक टू माई चैनल आप देख रहें अपना चैनल वफा हैंड़ वर तो आज हम देखी बहुत ही प्यारी सी सिलीट से पी डिजाइन बनाएंगे मशाला से बहुत ही प्यारी सी डिजाइन है इस डिजाइन को आप दुपट्टे के पल्ल ने एक सी लीट से पर बना लिए अभी दूसरी सी लीट से हम देखें गी किस तरह से डिजाइन बनेगी तो इस तरह से डिखिंगे शिल्क अमिल्याड रोड़ी दागा मैंने लिया है और इस दागे के पांच लेयर करके बनाएंगे इस तरह से बड़े दागे आते हैं और यह बारिक होते हैं धागे तो इस धागे के लेयर करके बना के फिल डिजाइन बनती है इसमें गोल्डेन बीट से डाले हुँ सबसे पहले हम बेसलाइन बनाएंगे फिल डिजाइन बनेगी हमारी कि सिलिप नॉट बनाएंगे पहले अब तीन चैन और डबल कुरिशिया बनाएंगे फिर एक चैन लेते हुए डबल कुरिशिया अक साथ बेसलाइन तयार करना हुए तो मैं बेसलाइन बना देती हुए फिर देखते हैं डिजाइन कैसे बनेगी तो अगर आप पहली बार चैनल पर आईए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए साथ में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरे आने वाली हर न्यव वीडियो की नुटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे तो इस तरह देखिए बेस्लाइन में पूरी बना ली यहां पर सिलिप स्टिच कर लेना है अब इसी में हम कर लेंगे सिंगल कुरिशिया अब यहां पर हम बेट से लगाएंगे डिजाइन बनाना शुरू करेंगे चार लगाएंगे यहां पर गौर से देखिएगा किस तरह से यहां पर हमारी सारी बीट से लगेगी एक के बाद एक चार चार ही लगाना रहेगा चार बार इस तरह से हमें लगानी रहेगी बीट पहली बार लग गई अब यहां पर हम तीन चैन और यहां पर सिंगल यह पहली बीट्स के दर्म्यान में इस तरह फिर से यहां पर चार लगा लेंगे इस तरह से अब तीन चैनल लेते हुए हमें यहां से लेकि यहां से यहां तक कर लेना है सब में सिंगल कुरिशिया पहले वाली में बस एक बार करी हूँ यह दो में भी बादने करेंगे हम इस तरह देखें कर लेना है चोटा साइब फ्लावर जैसे दिखने लगे गए अब यहां पर फिर से हम चार लगा लेंगे बीट्स इस तरह फिर तीन चैनल लेते हुए हम यहां तक कर लेना है इस तरह अब फिर से चार लगा लेंगे फिर तीन चैनल लेते हुए यहां तक कर लेना है इस तरह से यह की चार बार लगए ना वन टू त्री फोर अब यहां पर हमें अटेज करना है जो पहले लगाई थी ना इस वाली बीट्स में सिंगल कृशिय से फिर तीन चैन और यहां पर भी कर लेंगे इस दरा से अब यहां हम नीची की तरफ जॉइंट करेंगे नेक्स्ट वाले स्पेस में करेंगे सिंगल कुरिश्या इस तरह से अभी एक चैन लेते हुए चार स्पेस में और कर लेंगे इस तरह यहां पर हमारे टोटल पांच सिंगल कुरिश्या रहेगी तो कुछ इस तरह से एक हमारा छोटे सा फ्लावर जैसा बन जाएगा अब यहां पर फिर सेम उसी तरह से फ्लावर बनाएंगे तीन चैन यहां पर सिंगल कुरिश्या फिर चार उसी तरह बेड़ से लगालेंगे यहां पर सिंगल कुरिश्या इस तरह के अब यहां पर धागे को निकाल के इस तरह लेंगे यहां पर अटेज्ट कर लेंगे दोनों flowers को जोड देंगे इस तरह तेन चैन करते हुए यहां पर सिंगल कुरिषिया फिर तीन चैन यहां पर सिंगल कुरिषिया इस तरह से अब फिर चार बेट्स वही तरह लगाएंगे इस तरह से करके फिर चार लगा लेंगे इस तरह यहां पर देखी चार बर टोटल लग गए है बीट्स अब यहां पर हमें यह नीचे वाली जो लगाई थी बीट्स उसमें अटेच कर देना है सिंगल कुरिश्या से फिर तीन चैन और यहां पर सिंगल कुरिश्या अब नीचे तरफ सिंगल कुरिश्या से जोइन करेंगे नेक्स्ट वाले स्पेस में इस तरह फिर एक चैन लेते विए चार स्पेस में और सिंगल कुरिश्या बना लेना है इस तरह यहां पे हमरे पास टोटल पाच तंगल कुरिश्या है तो अब इस तरह से फिर यहां पे फिलॉवर बनाएंगे और यहां पर किस तरह से फिलॉवर को जोड़ेंगे वो मैंने बता दिया है तो इसी तरह से बनाते हुए मैं यहां तक पहुंचते हूं फिर आगे देखते हैं तो इस तरह से दिखिए राउंड हमारा पूरा हो गया सिंगल कुरिश्या नेक्स्ट वाले स्पेस में कर लेंगे इस तरह अब यहां पे हम एड चेंज इसमें सिंगल कुरिश्या फिर एक चेंज इसमें सिंगल कुरिश्या कर लेंगे यहां पे शिलिप श्टिच कर लेना है इस तरह से अब देखिए सारे फ्लावर्स हमारे एक दूसरे एक साथ जोड़े हैं अब यह वाला नहीं जोड़ पाया है तो अभी यहां पर हम इस से कैसे जोड़ेंगे वह देख लेते हैं तीन चैन लेकि यहां पर सिलिप स्टिच करना है सिंगल कुरिशिया पर इस तरह से करते हुए हमें यहां तक पहुचना है तीन चैन लेकि यह सिंगल कुरेश यह पर सिलिप स्टीच अब यहां पर हम इस तरफ जोड़ लेंगे इस तरह से तीन चैन और यहां पर सिलिप स्टीच फिर तीन चैन जितनी भी सिंगल कुरेश है ना वहां पर सिलिप स्टीच करते हुए हमें बीच तक पहुचना है अब यहां पर बीच में एक सिंगल कुरेश कर लेंगे एक चैन लेते हुए यहां पर कर ली अब यहां पर हम इसकी ऊपर इसी तरह से फ्लावर बनाएंगे अ चार बीच से लगाते हुए तीन चैन यहां पर सिंगल कुरेश है करके फिर चार लगाएंगे बिल्कुल जैसे फर्स्ट फ्लावर हमने बनाए था ना बिल्कुल उसी तरह से हमें बना देना है बनाएंगे बनाएंगे तरह से हमते हुए थाँ कर दोिए बना देना है तीन बार लगगी है बीट से एक बार और उसी तरह लगा लेंगे इस तरह सी अब यह पहली वार लगाई थी न बेट स साफ कर लेंगे यहां पिश्चप पार कर लेंगे टीन बार जैन यहां पही कर लेंगे आप इसी में बना लेंगे pay critique & सी में ऊपार, कर लेंगे चैन लेंगे अब यहां पर सिंगल कुरिश्या से अटेज कर लेंगे नौ चैन लेते हुए और फिर उसी तरह से हम फ्लावर बनाएंगे अब तीन चैन लेते हुए यहां पर सिंगल कुरिश्या फिर उसी तरह से हमें फ्लावर बना लेना है इसके उपर हम इसी तरह से राउंड बनाएंगे और इस तरह देखे अभी हमें जॉइंट कर लेना है तो यह फ्लावर अब हम कंप्लीट करेंगे फिर सेम स्पेस में सिंगल कुरिश्या करेंगे फिर उसके बाद जो है नो चैन लेते हुए यहां पर सिंगल कुरिश्या कर लेंगे फिर इसी तरह से पूरे पर फ्लावर बनाते जाना है यहां पे आके फिर किस तरह से हमें दोनों फ्लावर को जोडने हैं वो हम बाद में देखेंगे ठीक है इस तरह से देखिए यह राउंड कम प्लेट हो गया यहां तक फ्लावर बन गया है अब यहां पर इन दोनों फ्लावर को जोडने कैसे हैं वह हम देख लेते हैं नो चैन्ले लेते जो यहां पर सिलिप स्टिच करेंगे अब तीन चैन यहां पर सिलिप स्टिच फिर तीन चैन यहां पर सिलिप स्टिच करते हुए अब यहां से हमें जोड़ देने हैं दोने फ्लावर्स को अब ही चैन सब मुड़ी मुड़ी रहती हैं बाद में इसे सेट करना होता है इस तरह देखिए अब तीन चैन पर सिलिप स्टिच करते हुए हमें बीच तक पहुच जाना है इस तरह से देखिए अब एक चैन लेकि बीच वाली स्पेस में सिंगल कर लेंगे अब यहां से हम लटकन बनाएंगे लटकन के साथ राउंड बनाएंगे और यह हमारा आखरी राउंड होगा इसके उपर आप चाहें तो इसी तरह से और भी राउंड डिजाइन के बना सकत हैं तो जितनी बड़ी आपको लटकन चाहिए इतनी बड़ी आप बना लें मैं दस चैन लेके बनाऊंगे कि तीविन बीच से लगाएंगे फिर दस चैन इस तरह बनाके अब इसी में सिंगल को रिश्या कर लेंगे इस तरह से अब इसी तरह से दो बार और बना लेंगे प्रूब प्रूब ठाट और बना लेंगे टीन लड़े बन गे हैं मारी हो अब यहां पर चैनल लेकर घ्रेज़ करीए थी न तो सीएं पर साद चैनल लेके करेंगे क्यूंकि यहां पर सिंखल कुरिश्या कही ब़ी बार बन चुकिए है तो यहां पर साथ ऀछी चैनल लेंगे और यहां पर सिंगल को रिश्या कर लेंगे और फिर चैन लेते हुए उसी तरह से लटकन बना लेंगे इसी तरह से हमें इस राउंड को पूरा कर लेना है यहां तक आ जाती हुए बनाती हुए यहां तक बना के यहां पर लटकन फिर उसके बाल साथ चैन लेती हुए यहां पर सिलिप स्टिच करके धागे को कट कर देना है तो मैं डिजाइन पूरी कर लेती हुँ इसी तरह से और अभी देखिए दिजाइन पूरी करने के बाद यह से थोड़ा सा सुकुरी सुकुरी सी रहती है न तो फिर उसके बाद जो है हमें यह दिजाइन जैसे मैंने आप लोगों को पहले दिखा है कि यह दिखी कितनी सेट है ने डिजाइन तो इस पे मैंने बाद में पानी चुड़कते हुए हलके हाथों से सेट कर दिया डिजाइन चैन भी ऐसे सीदी कर दिया है अच्छे से कर लेना है आगे इसमें अभी कुछ बताने के लिए कुछ खास है नहीं तो यहीं पर मैं वीडियो को रोकती हूं तो उम्मीद करती हूं कि आप लोगों को यह दिजाइन और यह वीडियो पसंद आई होगी अगर आप लोगों को डिजाइन और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा इंशालला फिर मिलते हैं ची किसी प्यारी सी डिजाइन के साथ तब तक के लिए लाफीज